सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए वीडियो में। और आज हम लेकर के आए हैं क्लास 12 100 मार्क्स इंग्लिश के नेक्स्ट चैप्टर, जिस चैप्टर का नाम है A Child Is Born, यानी कि एक बच्चे का जन्म। या एक ऐसे है, मतलब कि अगर आपसे ऑप्शन में पूछ दे, ऑब्जेक्टिव में पूछ दे कि A Child Is Born is essay, speech और स्टोरी, तो आप क्या पिक करेंगे? पिक करेंगे कि यह एक एसे है, एसे बोले तो यह एक निबंध है। क्लियर। अब बात करते हैं कि A Child Is Born नाम की जो चैप्टर है इसके राइटर कौन है, यानी लेखक, तो जर्मेन ग्रीर। यह एक फी, फीमेल राइटर हैं, ऑस्ट्रेलिया के रहने वाली हैं। अगर इनकी जन्म की बात करें तो 29 जनवरी 1939 को इनका जन्म हुआ था। इनका मृत्यु स्पष्ट नहीं है इसलिए मैंने नहीं लिखा है। चलिए एजुकेटेड की बात करें, इनकी शिक्षा दीक्षा ऑस्ट्रेलिया से ही रहा है। यह एक फे, फेमस जो है ना फेमिनिस्ट राइटर है, ये एक बहुत ही मशहूर जो है ना लेखिका है। ठीक है, अब बात करते हैं इस चैप्टर का पूरा निचोड़ यानी full excuse. If you talk about the full excuse of this chapter, कि ये चैप्टर में क्या ये जर्मेन ग्रीन कहना चाहती है, क्या लिखी हैं, तो in this essay Germaine Greer describe, यानी कि इस निबंध में जर्मेन ग्रीर जो है ना व्याख्या करती हैं the differences between a traditional and modern society. बोले तो एक परंपरागत और आधुनिक समाज के बारे में, ठीक है ना, रह रहे लोगों के डिफ्रेंसिएशन के बारे में इन्होंने चर्चा की है in the matters of pregnancy, यानी कि जब औरत महि, जो महिला होती हैं जब प्रेग्नेंट होती हैं तो परंपरागत समाज में कैसे उनको रखा जाता था और आधुनिक समाज में उनको कैसे रखा जा रहा है, उनके साथ कैसे व्यवहार किया जा रहा है, इसके बारे में जर्मेन ग्रीर व्याख्या की हैं। और तो और the child of the birth of child, ठीक है ना, यानी कि बच्चे का जन्म दिवस जो परंपरागत समाज में और आधुनिक समाज में कैसे मनाया जाता है, इन दोनों के डिफ्रेंसिएशन के बारे में इस चैप्टर में ये व्याख्या की है। Without any late let's go to understand.
So finally a child is born नाम का जो चैप्टर है जिसके फीमेल राइटर हैं जर्मेन ग्रीर, बहुत ही ज़बरदस्त और मोटिवेशनल से भरा हुआ ये चैप्टर है। इसके प्रत्येक लाइन को आप एक एक करके समझने की कोशिश करें। मैं समझाने की भी बहुत भरपूर कोशिश कर रहा हूँ, फुल्ली कंसेप्ट में देना चाह रहा हूँ ताकि आपको पूरा 100% समझ में आ जाए और इससे रिगार्डिंग जो भी सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आए तो ना छूटे। तो चलिए बिना देर किए इसके प्रत्येक लाइन को हिंदी में करके समझें। A Child Is Born is written by the world famous feminist Australian writer namely Germaine Greer. तो एक बात क्लियर हो गई कि A Child Is Born, जिसका हिंदी हुआ एक बच्चे का जन्म, रिटन लिखा गया है by the world famous feminist Australian writer.
वर्ल्ड फेमस को हिंदी में कहते हैं विश्व के मशहूर, ठीक है। और फेमिनिस्ट ऑस्ट्रेलियन राइटर जब बातें आ गई तो फेमिनिस्ट का मतलब होता है जब किसी फीमेल की बात की जाती है तो उसको फीमेल कहिए या फेमिनिस्ट कहिए, no problem. Feminist Australian writer यहाँ पर डायरेक्ट क्लियर हो गई कि A Child Is Born नामक जो चैप्टर है जिसके राइटर कोई मेल नहीं बल्कि फीमेल है, तो फेमिनिस्ट का मतलब हो गया स्त्री, ठीक है, फीमेल। तो फीमेल राइटर के द्वारा लिखा गया है, ठीक है ना। वो कहाँ के रहने वाली है? ऑस्ट्रेलिया के। उनका नाम क्या है नेमली, तो यहाँ देखिए उनका नाम है जर्मेन ग्रीर। बातें क्लियर हो गई। अब आगे बढ़ते हैं। इन दिस एसे, इस निबंध में Germaine Greer describe many differences between a traditional and modern society. देखिए यहाँ पर कौन-कौन सी बातें क्लियर हो रही है और कितने सवाल का आंसर यहाँ पर बन रहा है, कितने क्वेश्चन का आंसर बन रहा है, थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिए। अगर आपसे पूछ दे कि who is the writer of A Child Is Born, तो आप डायरेक्ट बोलेंगे कि Germaine Greer is the writer of A Child Is Born. अब आपसे सवाल पूछेगा कि A Child Is Born story है या ऐसे है, तो आप तो एक बात यहाँ पर समझ जाइए कि यह एक ऐसे है, ठीक है। यानी कि जो A Child Is Born नामक जो चैप्टर है यह स्टोरी नहीं है, यह एक ऐसे है, यह एक निबंध है जो किसके द्वारा लिखा गया है? जर्मेन ग्रीर के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर क्या है कि इन दिस एसे यानी इस निबंध में जर्मेन ग्रीर, जर्मेन ग्रीर जो फीमेल राइटर हैं, डिस्क्राइब व्याख्या करती हैं मैनी डिफरेंसेस, बहुत सारे विभिन्नताओं के बारे में, बिटवीन। तो यहाँ पर थोड़ा सा रुकिए और समझने की कोशिश कीजिए। देखिए बिटवीन का मतलब होता है के बीच और एमोंग का मतलब भी होता है के बीच, लेकिन यहाँ पर बिटवीन का जो प्रयोग हुआ है ना, थोड़ा सा यहाँ समझने की कोशिश। बिटवीन मतलब होता है दो लोगों के बीच जब बात किया जाता है या दो चीज़ों के बीच जब बात किया जाता है ना, तो बिटवीन का प्रयोग किया जाता है। और एमोंग का प्रयोग वहाँ पर किया जाता है जहाँ पर तीन हो या तीन से अधिक लोग हैं, तो वहाँ पर एमोंग प्रयोग किया जाता है। तो बिटवीन से डायरेक्ट एक बात क्लियर हो गई कि जो जर्मेन ग्रीर नामक जो राइटर हैं, ठीक है ना, जो लेखिका हैं, वो जो व्याख्या की है डिफरेंसेस के बारे में, वो कहीं ना कहीं से दो चीज़ों के बीच व्याख्या की हैं, ठीक है। तो चलिए इसको समझते हैं। Between a traditional and modern society, ठीक है, ट्रेडिशनल एंड मॉडर्न। तो अब बात करते हैं कि what is the difference between traditional and modern. तो देखिए ट्रेडिशनल का मतलब होता है परंपरागत। परंपरागत शायद आप नहीं सम, समझ रहे होंगे तो समझिए। परंपरागत का मतलब होता है जो हमारी पूर्वज से चलते आया है, जो हमारी परंपराओं से चलते आया है, बहुत पुरानी परंपराओं से चलते आया है, उसको हम लोग कहते हैं ट्रेडिशनल। और मॉडर्न का मतलब होता है आधुनिक, जो अभी चल रहा है। तो जो पूर्वज से चलता है उसको हम लोग ट्रेडिशनल बोलेंगे, और जो आधुनिक, जो अभी जो लेटेस्ट चल रहा है उसको मॉडर्न बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो व्याख्या की है, बहुत सारे डिफरेंसेस को जो दिखाई हैं, वो परंपरागत और गैर परंपरागत, गैर परंपरागत को हम लोग आधुनिक भी बोल सकते हैं, यानी परंपरागत और आधुनिक समाज के बीच विभिन्नताओं के बारे में बात की है, ठीक है ना। किस मैटर में, तो in the matter of pregnancy, यानी कि एक गर्भवती महिला के बारे में दोनों समाज के बीच रह रही गर्भवती महिला के बारे में बात की है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। And how do we celebrate, देखिए एक प्रेगनेंसी महिला के बारे में परंपरागत और आधुनिक दोनों समाज के बीच रह रही प्रेगनेंसी वोमेन के बारे में तो बताई ही है, और ये भी बताई है कि how do we celebrate, कैसे हम लोग उत्सव मनाते हैं the birth of child in the both society, कैसे एक बच्चे के जन्म दिवस को हम लोग उस दोनों समाज में जन्म दिवस को, जन्मदिन के शुभ अवसर पर हम लोग कैसे उस जन्म दिवस को उत्सव के रूप में मनाते हैं। आगे बढ़िए और समझिए। A pregnant woman of the traditional society, तो सबसे पहले ये व्याख्या कर रही है ट्रेडिशनल सोसाइटी के बारे में। A pregnant woman of the traditional society in the West does not feel herself alone while she pregnant. देखिए जो ट्रेडिशनल सोसाइटी के बीच जो प्रेग्नेंट वोमेन होती है ना, उनको कभी भी, ठीक है ना, अकेला महसूस होने नहीं दिया जाता है, जबकि वो क्या रहती हैं, प्रेग्नेंट रहती हैं। बिकॉज इन वेस्टर्न सोसाइटी, क्योंकि वो पश्चिमी सभ्यता की बात है, ठीक है। अब आगे बढ़िए। The pregnant mom gets too much respect by her family members. जो प्रेग्नेंट वुमेन होती है, जो गर्भवती महिला होती है ना, उनको बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट दिया जाता है। किसके द्वारा? बाय हर फैमिली मेंबर्स, उनके फैमिली के सदस्यों के द्वारा, उनके फैमिली मेंबर्स के द्वारा उनको बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट दिया जाता है। और तो और एंड अदर पीपल, और दूसरे लोगों के द्वारा भी क्या किया जाता है, उनको बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट दिया जाता है। किसमें? In the traditional society, in the western society, ठीक है ना। परंपरागत पश्चिमी सभ्यता के अंतर्गत गर्भवती महिला को उसके फैमिली के द्वारा और दूसरे लोगों के द्वारा भी उसको बहुत ज़्यादा इज्जत व रिस्पेक्ट दिया जाता है। बातें समझ में आ गई? अब चलिए आगे बढ़ते हैं। In traditional western society mom is called by the name of her first child. देखिए जो ट्रेडिशनल सोसाइटी है ना, ट्रेडिशनल सोसाइटी में, in the traditional western society, पश्चिमी परंपरागत सभ्यता में माँ को पुकारा जाता है। Mom is called by the name of her first child, उसके पहले बच्चे के नाम से उसको पुकारा जाता है, ठीक है। आफ्टर चाइल्ड बर्थ, यानी बच्चे के जन्म के बाद उस माँ को पहले ही बच्चा के नाम को लेकर के उस माँ को बुलाया जाता है, उसके ही नाम को रख के बुलाया जाता है। जैसे मान लीजिए कि सपोज अगर कोई लड़का हो गया, किसी गर्भवती महिला का in the traditional western society में अगर पहला बच्चा उसका कोई लड़का हो गया, ठीक है ना, या कोई लड़की ही हो गई, तो मान लीजिए अगर लड़का हो गया, मान लीजिए राहुल नाम का कोई लड़का हो गया, तो बोला जाएगा ए राहुल की माँ, ठीक है। अगर लड़की हो गई, जैसे मान लेते हैं अगर कोई लड़की, मान लीजिए प्रिया नाम की कोई लड़की हो गई, तो बोला जाएगा ए प्रिया की माँ, है कि नहीं है। यानी कि जैसे ही बच्चे का जन्म होता है और पहले ही बच्चे के जन्म होने के बाद उस बच्चे का जो नाम रखा जाता है या उस बच्चे के नाम से उस माँ को पुकारा जाता है, ठीक है। अब आगे बढ़िए और समझिए। The newly born infant is taken care by all the member of society. और जो नए बच्चे का जब जन्म होता है ना, उस बच्चे का, उस शिशु का, इन्फेंट मतलब शिशु या बच्चा भी बोल दीजिए, taken care by all the member of society, यानी कि समाज के सभी सदस्यों के द्वारा उसका देखभाल किया जाता है। अब आगे बढ़िए और समझिए। <clears throat> So at last the permission is given by the boy's mom, उस लड़के की माँ को परमिशन दिया जाता है अंत में, to go to her mother's house, उसको अपने ही घर जाने के लिए माँ को परमिशन दिया जाता है कि अब तुम जब प्रेग्नेंट हो गई है, तो पहली बार जब प्रेग्नेंट होती है ना, मान लीजिए कि शादी करके जब जाती है अपने ससुराल, तो ससुराल वाले कहते हैं कि जब तुम पहली बार प्रेग्नेंट हुई है ना, तो तुम अपने मायके चले जाओ, यानी अपने घर चले जाओ, ठीक है ना। तो इन द ट्रेडिशनल सोसाइटी में ये जर्मेन ग्रीर क्या व्याख्या करती हैं कि जब पहली बार माँ गर्भवती होती है ना, तो उसको क्या किया जाता है, उसको उसके घर जाने के लिए क्या किया जाता है, परमिशन दिया जाता है, ठीक है ना। For the last month of her pregnancy and about the first three month of the baby's life, ठीक है ना। यानी कि जब तीन महीना बचता है ना, तो उस माँ को बोला जाता है कि अब आप अपने मायके चले जाओ, आप अपने माँ के घर चले जाओ, अपने घर चले जाओ, ठीक है ना। और जा करके वहाँ पर क्या करो, अपना पूरा ध्यान ख्याल रखो। और और तो और जो ससुराल वाले होते हैं ना, फॉर बेटर केयर, यानी कि उसके अच्छे ध्यान ख्याल के लिए उसके मायके जाने का एकदम खुशी से आदेश दे देते हैं कि आप चले जाओ, वहाँ पर वहाँ पर ही जो पहला बच्चा होगा वो तुम्हारा मायके ही होगा, तुम्हारा अपना माँ के घर ही जो बच्चा होगा वो पहला बच्चा होगा, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो। अब चलिए आगे बढ़ते हैं।
So western society are respected, इस तरह से या इसलिए वेस्टर्न सोसाइटी जो है ना उसको रेस्पेक्ट दिया जाता है, पश्चिमी सभ्यता को बहुत ज़्यादा रेस्पेक्ट दिया जाता है। एंड और प्रेज्ड, और उसको प्रशंसा किया जाता है, टू मच बहुत ज़्यादा, फॉर their सच करेज, इस तरह के, के उत्साह को। क्योंकि इस तरीके का जो नियम है ना, इस तरीके के नियम को लेकर के, इस तरीके की परंपराओं को लेकर के, इस तरीके के संस्कार और व्यवहार को लेकर के उसको बहुत ज़्यादा प्रशंसा किया जाता है और उसे बहुत ज़्यादा उत्साह दिया जाता है, ठीक है ना, उसको बहुत ज़्यादा करेज किया जाता है, बढ़ावा दिया जाता है कि ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अब आगे बढ़िए। इन ट्रेडिशन, सॉरी छूट गया यहाँ पर, इन ट्रेडिशनल वेस्टर्न सोसाइटी, पश्चिमी सभ्यता में the child birth is celebrated as a ceremony, जो बच्चे का जन्म दिवस होता है ना वो बहुत ही एक उत्सव के तौर पर मनाया जाता है। मेनी पीपल अटेंड, बहुत सारे लोग अटेंड होते हैं दिस पार्टी, उस पार्टी में, विथ सम गिफ्ट, कुछ गिफ्ट के साथ, टू सी द चाइल्ड, उस बच्चे को देखने के लिए, एंड और टू कंग्रेचुलेट दैट मॉम, और उस माँ को बधाई देने के लिए। यहाँ तक बातें क्लियर हो गई। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए बहुत खुशी होती है जब एक बच्चे का जन्म होता है ना तो बहुत सारे लोग देखने के लिए जाते हैं, लेकिन यहाँ पर देखिए in in the traditional society, यानी जो परंपरागत वेस्टर्न सोसाइटी के बीच जो जर्मेन ग्रीर व्याख्या कर रही हैं कि वहाँ पर जो गर्भवती महिला होती हैं उनके शरीर से जब संतान और संतति जब होता है तो कैसे लोग उसको इज्जत देते हैं, और जब देखने के लिए जाते हैं तो गिफ्ट हाथ में लेकर के जाते हैं, फिर बच्चे के माँ को बहुत ज़्यादा वो लोग थैंक बोलते हैं, बहुत ज़्यादा बधाई देते हैं, कंग्रेचुलेशन बोलते हैं। ये तो खुशी की बात है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। While in the modern society, अब आइए यहाँ पर क्या व्याख्या कर रही हैं, अब दूसरी समाज के बारे में व्याख्या कर रही हैं। While in the modern western society, अब यहाँ पर उसी वेस्टर्न सोसाइटी में जो अभी मॉडर्न जो लेटेस्ट चल रहा है, अब क्या है, pregnant woman has to take care of herself. अब प्रेग्नेंट वोमेन को डायरेक्ट कह दिया जा रहा है तुम अपना ख्याल ध्यान खुद रखो, ठीक है ना, या अगर ज़रूरत है तो under the guidance of nurse, अगर ज़रूरत है तो नर्स का सहारा ले लो, डॉक्टर का सहारा ले लो, ठीक है ना। यानी कि अब उसका जो ध्यान ख्याल रखा जा रहा है, अभी जो मॉडर्न जो लेटेस्ट जो सोसाइटी चल रहा है, इसमें जो औरतें गर्भवती हो रही हैं, जो प्रेग्नेंट हो रही हैं, उसको खुद से ही ध्यान ख्याल करने को कहा जा रहा है। और तो और अगर ज़्यादा अगर सुझाव देने की बात आ रही है तो डॉक्टर के पास हम लोग लेकर चले जा रहे हैं, ठीक है ना, नर्स के पास लेकर चले जा रहे हैं, यानी कि उसकी देखभाल उसको खुद से करना पड़ रहा है या उसका देखभाल डॉक्टर या नर्स के द्वारा कराया जा रहा है।
इन द मॉडर्न सोसाइटी, इस आधुनिक समाज में चाइल्ड इज ओनली बॉर्न, सिर्फ बच्चे का जन्म हो रहा है, ठीक है ना, यानी बच्चे का जन्म लिया जाता है, ठीक है ना, माने बच्चे का सिर्फ जन्म हो रहा है। To fulfil the needs of parent, क्या चीज़ के लिए? माता पिता के ज़रूरतों को पूरा करने के लिए सिर्फ बच्चे का जन्म हो रहा है, ठीक है ना। So the modern western pregnant woman has to bear all the pain and sorry all the pains during child birth and child rearing. इस तरीके से इस इसलिए मॉडर्न सोसाइटी मॉडर्न वेस्टर्न प्रेग्नेंट, जो अभी जो आधुनिक काल में जो अभी जो मॉडर्न सोसाइटी चल रहा है, इसमें जो प्रेग्नेंट वुमेन जो रह रही है ना, उसको खुद से ही अपने बच्चे का पालन पोषण करना पड़ रहा है, बहुत ज़्यादा पेन, बहुत ज़्यादा दुख झेलना पड़ रहा है बच्चे के जन्म के समय में, और खुद से अपने बच्चे का पालन पोषण करना पड़ रहा है। उस गर्भवती माँ को जब बच्चा का जन्म दे दे रही है तो उसको खुद से पालन पोषण करने का खुद से ही सेल्फ डिपेंडेंट होना पड़ रहा है, है ना। एक तरीके का अगर सही से देखा जाए तो मॉडर्न सोसाइटी बड़ी ख़राब सोसाइटी है। मतलब इसमें जो गर्भवती माँ है उसका अपना ध्यान कल खुद से रखना पड़ रहा है, बच्चे का जन्म हो गया तो बच्चे का परवरिश करना, उसका बढ़िया से पालन पोषण करने का जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ माँ को दिया जा रहा है। ये मॉडर्न सोसाइटी का हाल है। तो ये थोड़ा सा अच्छा नहीं है, मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा है। अब आप लोग को अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है ना। There is no such system, ठीक है ना, कोई ऐसा व्यवस्था नहीं है in the modern western society, इस आधुनिक समाज में। So we can say that, इस तरीके से हम लोग कह सकते हैं कि traditional western society is far better than modern society. इस तरीके से हम लोग कह सकते हैं कि ट्रेडिशनल से सोसाइटी जो है ना वो मॉडर्न सोसाइटी से बहुत ही ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। The matter of child birth and child care, किस मैटर में? बच्चे के जन्म में या फिर उसकी देखभाल करने के मैटर में, ठीक है। तो यहाँ तक आपका पूरा का पूरा चैप्टर एंड हो गया।
तो उम्मीद करते हैं कि ये चैप्टर बहुत ही अच्छे ढंग से आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि हमारा वीडियो अपलोड होने के बाद सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।